ओम शांति, बाबा ने हम बच्चों को अनेक स्वमानों की माला दी है, बाबा कहते हैं रोज स्वमान की सीट पर सैट रहो, तो स्वता और सहज संपूर्ण संपन बन जाएंगे, जैसा की अभी विशेश, गनेस महुत्सव का समाय है, अनेक भक्त आत्माएं, दुखी आत्माएं, गनेस का आहवान कर रही हैं, की हे इष्ट गनेस, विग्न हरता विग्न विनासक गनेस, दुख हरता सुख करता गनेस, आव हमारी इच्छा मनोकामना पूर्ण करो, हमारे विग्न हरो, दुख हरो, हमें सुख सान्ती प्रदान करो, तो ऐसे समय के लिए, बाबा कहते हैं खुद को, दानी महादानी वर्दानी स्वरूप में इस्थित कर लो, इसम्रती रखो, मैं इष्ट देव, पूर्वज आत्मा हूं, तो आज तो अभी गनेस उत्सव चलना है 28 सितंबर तक, तो 28 सितंबर तक रोज, हम गनेस स्वरूप के स्वमानों का अभ्यास करें, उस स्वमान की सीट पर सैठ होकर, हर आत्मा के विग्न, दुख, असांती को हर कर, उन्हें सुख सांती का वर्षा दें, तो आज ऐसे ही गनेस स्वरूप के 21 स्वमानों का अभ्यास करेंगे, तो अनुभाव करें स्वयम को, मैं आत्मा भ्रकुटी सिंधासन पर विराजमान हूँ, ऊपर परमधाम से, सिव पिता अपनी सक्ति साली किर्णे, मुझ आत्मा पर बर्षा रहे हैं, पिता स्यू की सक्ति साली किर्णे, स्वयम में समाते जाएं, कुछ देर ठाहरें, साक्षी होकर इस द्रस्य को देखें, कि मैं आत्मा पाँच तत्वों की देह में भ्रकुटी सिंधासन पर विराजमान हूँ, पिता स्यू परमात्मा परमधाम से, सक्ति साली किर्णे मुझ पर बर्षा रहे हैं, और मैं आत्मा सक्ति साली किर्णों को समा कर, संपूर्ण संपन्न बन गई हूँ, सर्व सक्तियों से भरपूर हो गई हूँ, ऐसा अनुभव हो रहा है, जैसे मैं सिद्धी स्वरूब गणेश बन गई हूँ, मैं गणेश सिव पिता की संतान हूँ, मैं गणेश सिव पिता की संतान हूँ, मैं विग्ण हर्ता गणेश हूँ, अनुभव करें स्वयम को विशाल मंदिर में विराजमान, भक्तों की लाइन हैं, दुखी असांत भक्त मेरी महिमा कर रहे हैं, मैं दुख हर्ता गणेश सिव पिता की संतान हूँ, मैं विग्ण हर्ता गणेश सिव पिता की संतान हूँ, मैं विद्यापती गणेश हूँ, मैं ग्यान सागर पिता सिव की संतान, मास्टर ग्यान सागर विद्यापती गणेश हूँ, मैं समाने की सक्ती से भरपूर, बड़े और लंबे पेट वाला लंबोदर गणेश हूँ, मैं इस्ट देवों का देव, गण राजा गणेश हूँ, मैं इस्ट देवों का देव, गण राजा गणेश हूँ, मैं सर्व गुणों से संपन, सिद्धी विनायक कणेश हूँ, मैं सर्व गुणों से संपन, सिद्धी विनायक कणेश हूँ, सिद्धी विनायक कणेश हूँ, मैं मास्टर सर्व सक्तिवान गणेश हूँ, मैं भक्तो के अमंगल को मंगल में परिवर्धित करने वाला, मंगल मूर्धी कणेश हूँ, मैं भक्तो के अमंगल को मंगल में परिवर्धन करने वाला, मंगल मूर्थी गणेश हूँ, मैं दया का सागर, अहिंसक एक दंत, मैं दया का सागर, संपूर्ण अहिंसक एक दंत दयावंत गणेश हूँ, मैं सर्व भक्तो का उद्धारक गणेश हूँ, मैं विशाल बुद्धी धरी, गजानन्द गणेश हूँ, मैं विशाल बुद्धी धरी, गजानन्द गणेश हूँ, मैं सुख दाता, सुख करता गणेश हूँ, मैं सुख दाता, सुख करता गणेश हूँ, अनुभव करें स्वयम को, विशाल मंदिरों में, अपने वर्दानी हात द्वारा, अपनी दिव्य द्रश्टी द्वारा, हर आत्मा का विग्न हरना, एक एक आत्मा को दुख से मुक्त कराकर, सुख दिन, यही स्रेश्ट करतव्य, सिव कल्यान कारी पिता परमात्मा ने मुझे दिया है, तो मैं सिव पिता का आग्याकारी बच्चा, विग्न हरता, दुख हरता कणे शूं, मैं वर्दानी महादानी कणे शूं, मैं वर्दानी महादानी गणे शूं, मैं ग्यानवान मोदक धारी गणे शूं, मैं ग्यानवान मोदक लेड़ू धारी गणे शूं, मैं मर्यादा पुरुशोत्तम गणे शूं, मैं मर्यादा पुरुशोत्तम गणे शूं, अपने सर्व भक्तों को चिन्ताओं से मुक्त करने वाला, चिन्ता मनी गणे शूं, मैं सर्व भक्तों को चिन्ताओं से मुक्त करने वाला, चिन्ता मनी गणे शूं, मैं एक हाथ में कमल पुस्प दहरन करने वाला, पवित्र गणे शूं, मैं कमल पुस्प दहरी, पवित्र गणे शूं, सर्व गणों में प्रथम पुज्य, मैं गणनायक गणे शूं, सर्व गणों में प्रथम पुज्य, गणनायक गणे शूं, मैं सर्व भक्तों की इच्छा मनो कामना पूर्ण करने वाला, दाता विधाता गणे शूं, मैं सिव पिता की संतान, सिव सकतियों से भरपूर गणे शूं, अनुभव करें स्वयम को, ब्रकुटी सिंगासन पर विराजमान, चेतन्य चमकदार सितारे के स्वरूप में, जब तक मैं आत्मा आत्मिक स्वरूप में इस्तित रहती हूं, तो ही सिव पिता की सर्व सकतियां मुझ में समाती जाती हैं, तो खुद को सिव पिता के साथ अनुभव करते रहें, और सर्व भक्तों की इच्छा मनों काम नाएं, पूर्ण करते रहें, अच्छा कल अमरत बेला में नाए स्वमान के साथ फिर मिलेंगे, ओम शंटी